चलिए तो बात करने वाले हैं एयरटेल, Vodafone Idea, MTNL, BSNL के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि इन कंपनियों का अगर कर्ज देखें तो लगातार जो है हम लोग को बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे दोस्तों मैं एक साल की बताना चाहूँगा एफ आई ट्वेंटी वन की। तो ट्वेंटी वन के अंदर अगर देखा जाए तो three point eight five trillion इनका डेप्ट हो चुका है। अब देखिए ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगातार इसके अंदर उछाल देखने को मिल रहा है। इसके पीछे क्या कारण निकल के आ रहा है, क्यों इन कंपनियों के स्टॉक्स हम लोग को ऊपर की तरफ इंप्रूव करते हुए नजर नहीं आ रहे? हम लोग सोचते हैं कि अच्छे खासे खबरें हम कंपनियों के अंदर प्राप्त हो रही हैं, बट स्टॉक्स के अंदर हम लोग को उतना मोमेंटम देखने को नहीं मिल रहा है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से काफ़ी सारी खबरें अभी तक हमें इन कंपनियों के अंदर प्राप्त हो रही हैं, एक एक करके बात करते हैं। एयरटेल की बात करते हैं तो एयरटेल के अंदर काफ़ी सारी खबरें हम लोग को इस तरीके की प्राप्त हुई हैं जिनका पॉजिटिव रुझान हमें एयरटेल के अंदर देखने को मिलना चाहिए था। बट अगर स्टॉक्स की बात करें तो छः सौ रुपये से लगातार गिरता हुआ स्टॉक्स हम लोग को लगभग पाँच सौ रुपये की रेंज के आसपास कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। हाँ, ये बात जरूर है कि ज़्यादा गिरावट इसके अंदर देखने को नहीं मिल रही है, बट ज़्यादा उछाल भी इसके अंदर हम लोग को देखने को नहीं मिल रहा है। काफ़ी ऊपर के लेवल देखने को मिले थे, छः सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक चला गया था। तो कहने का मतलब ये है कि जिस तरीके से फिलहाल की डेट में फाइव जी आने वाला है तो फाइव जी से पहले काफ़ी हलचल बाजार के अंदर आपको देखने को मिल रही है। अगर रिलायंस जियो को एक तरफा छोड़ दिया जाए तो इन कंपनियों के अंदर इस समय कांपने वाली स्थिति हम लोग को दिखाई दे रही है। देखिए पहले से ही कंपनियों के पास में कर्जा है और जिस तरीके से फाइव जी के लिए कंपटीशन इस समय लगा हुआ है, अगर रिलायंस जियो पहली कंपनी बन जाती है फाइव जी लाने के लिए तो कहीं ना कहीं इन कंपनियों को भी काफ़ी संघर्ष करना पड़ सकता है। अब अगर बात करते हैं एयरटेल की, तो एयरटेल के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। खाली ऐसा नहीं है कि इंडिया के बिजनेस आपको एयरटेल के अंदर देखने को मिल रहा है, बाहर से भी अच्छी खासी सोर्स ऑफ इनकम इस कंपनी की दिखाई दे रही है। अब बात करते हैं Vodafone Idea की, तो आप जानते हैं कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के नतीजे मायूस करने वाले थे। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि अगर रिलायंस जियो को छोड़ दिया जाए तो जो जितने भी मोबाइल ऑपरेटर हम लोग को दिखाई दे रहे हैं इंडिया के अंदर, उनकी जो स्थिति है वो पहले की अपेक्षा काफ़ी ख़राब चल रही है। चार ऑपरेटर हैं, भारती एयरटेल हो गया, Vodafone Idea हो गया और बीएसएनएल हो गया, MTNL हो गया। तो चार ऑपरेटर्स हैं और अगर इनका डेप्ट देखें तो 3.85 ट्रिलियन रुपए के स्तर के आसपास हम लोग को यहाँ पे पहुँचता हुआ नज़र आ रहा है। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि अगर जो पिछले साल हम लोग को कर्ज देखने को मिला था लगभग बाईस दशमलव चार फीसदी के आसपास बढ़ता हुआ नजर आया, जबकि पिछले साल लगभग अगर इनके डेप्ट की बात देखें तो आठ दशमलव तीन परसेंट के आसपास हम लोग को उसके अंदर वृद्धि देखने को मिली थी। तो आप ये चीज़ समझ गए होंगे कि हर साल हमें इनके डेप्ट के अंदर बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। तो थोड़ा सा अवेयर रहिएगा स्टॉक्स के अंदर पोजीशन अगर आप बनाते हैं तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें आपको सही तरीके से एनालिसिस कर लेनी है। तो बात करने वाले हैं स्टॉक्स की, तो एयरटेल के अगर स्टॉक्स देखें तो पाँच सौ पच्चीस रुपये के आसपास इस समय ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। हाँ, ये बात जरूर है कि कुछ पॉजिटिव खबरें निकल के आई तो अच्छा खासा रिएक्शन हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुका है, बट वापस से उसी तरीके की स्थिति इस समय हम लोग को दिखाई देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे दोस्तों स्थिति हम लोग को जो दिखाई दे रही है वो मायूस करने वाली है। ओवरऑल देखा जाए तो कहीं ना कहीं काफ़ी सारे निवेशक लॉन्ग टर्म के लिए माल उठाने के लिए तैयार बैठे हैं। कंपनी के अंदर हम लोग को हलचल देखने को मिले, अच्छा खासा मुनाफा हम लोग का बनता हुआ नजर आए। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि पिछले पाँच दिनों का जो रिएक्शन हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुका है, अच्छा खासा इंपैक्ट स्टॉक्स के अंदर हम लोग को देखने को मिला था, बट वापस से गिरावट इसके अंदर जारी है। इसी तरीके से अगर छः महीने की चाल की बात करते हैं तो लगातार इसके अंदर हम लोग को जो ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न बराबर देखने को मिल रहे हैं।
बट कहीं ना कहीं इसके अंदर हम लोग को वन साइड मूवमेंट नहीं देखने को मिल रहा है। हाँ, ये बात जरूर है कि जिस तरीके से स्टॉक्स नीचे चला गया था उसके बाद से इसके अंदर हम लोग को कुछ रिकवरी जरूर देखने को मिली है, तो कुछ अच्छे खासे लेवल लॉन्ग टर्म के अंदर हमें इस कंपनी के अंदर प्राप्त हो सकते हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या निकल के आ रहा है, फाइव जी आने वाला है, तो कहीं ना कहीं इन कंपनियों के अंदर हम लोग को और भी उछाल देखने को मिल सकता है। यहाँ पर दोस्तों रिलायंस जियो कड़ी टक्कर इन कंपनियों को देने वाला है, ऊपर से इन कंपनियों के ऊपर इस समय कर्जा भी बना हुआ है। Vodafone Idea, दोस्तों आप जानते हैं कि अभी हाल फिलहाल में कंपनी के क्वार्टर फोर के नतीजे डिक्लेयर हो चुके हैं, तो नतीजों के अंदर मायूसी हाथ लगती हुई नजर आई, जिसकी वजह से स्टॉक्स के अंदर भी हम लोग को गिरावट देखने को मिली। अच्छा खासा मोमेंटम स्टॉक्स के अंदर चल रहा था, बट वापस से गिरावट इसके अंदर हम लोग को देखने को मिल चुकी है। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि काफ़ी सारे निवेशक इसके अंदर फंसे हुए हैं, अब उम्मीद लगा कर बैठे हैं कि काफ़ी बड़ा अमाउंट जो है उन्होंने लिया हुआ है। देखिए सौ, पाँच सौ, पचास शेयर जो होते हैं ये तो खैर एक आम चीज़ हो गई आठ दस रुपये के शेयर में, बट काफ़ी सारे लोग जो है पाँच पाँच हज़ार, दस दस हज़ार, बीस बीस हज़ार क्वांटिटीज़ के अंदर लेके बैठे हुए हैं, तो उम्मीद लगाकर चल रहे हैं कि काफ़ी बड़ा अमाउंट जो है उनका लगा हुआ है और स्टॉक्स के अंदर नीचे के लेवल हम लोग को लगातार देखने को मिल रहे हैं। हाँ, ये बात ज़रूर है कि बाज़ार के अंदर कई बार हम लोग को डरावनी सिचुएशंस भी देखने को मिलती हैं। कोई आता है अचानक ही कहता है कि तीन रुपये के आसपास ये स्टॉक चला जाएगा, तो सोचने वाली बात है किसी का पैसा लगा हुआ है पचास रुपये के आसपास, तो क्या उम्मीद करके चल सकता है कि स्टॉक नीचे चला जाएगा, तो वो तो बर्बाद ही हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि फिलहाल की डेट में जो डेप्ट की स्थिति इन कंपनियों की बनी हुई है, तो अब आगे आने वाले दिनों के अंदर जो एक सुधार हमें इन कंपनियों के अंदर देखने को मिल सकता है, उसके पीछे सिर्फ एक ही कारण दिखाई दे रहा है, वो है फाइव जी का। तो कहीं ना कहीं कस्टमर्स बढ़ते हुए नजर आएंगे, जो भी कंपनी अच्छी खासी सर्विस हम लोग को देती हुई नजर आएगी, तो कहीं ना कहीं आगे इनके बिजनेस के अंदर हम लोग को उछाल देखने को मिल सकता है। फिलहाल की डेट में डेप्ट जिस तरीके से लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, तो एक चिंता का सबक जो है आम निवेशकों के लिए हो सकता है। तो बात करने वाले हैं MTNL के बारे में। आप जानते हैं कि जिस तरीके से इस कंपनी की हाल और ढाल हम लोगों को इस समय देखने को मिल रही है, लगातार इंप्रूव करता हुआ नजर आ रहा है ये स्टॉक्स, तो क्या उम्मीद करके चल सकते हैं कि और भी ऊपर के लेवल इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि जो प्राइवेट सेक्टर की कंपनियां हैं, सबसे पहले अच्छी खासी सर्विस वे हम लोग को प्रोवाइड कराती हुई नजर आती हैं, उसके बाद में इस कंपनी का नंबर आता है। अब देखिए Vodafone Idea का स्टॉक्स इससे नीचे दिखाई दे रहा है, बट कहीं ना कहीं Vodafone Idea की कंपनी हमें इससे ऊपर देखने को मिल रही है। अब देखिए लगातार चर्चाओं में है ये भी कंपनी, पिछले अगर छः महीने की बात करते हैं तो अच्छे खासे रिटर्न हमारे इसके अंदर बनते हुए नजर आ चुके हैं। पचपन परसेंट के रिटर्न मायने रखते हैं पिछले छः महीनों के अंदर। एक साल के अंदर अच्छी खासी चाल इस कंपनी ने दिखाई है और पैसा दुगने से भी ज़्यादा ये कंपनी करती हुई नजर आई है। बट अगर लॉन्ग टर्म का व्यू देखें तो स्टॉक्स के अंदर भारी उठापटक आपको इसके अंदर देखने को मिल चुकी है। जिस तरीके से ये स्टॉक्स हम लोग को एक समय ऐसा था कि दो सौ रुपये से भी ऊपर के लेवल पर कारोबार करता हुआ नजर आता था सन दो हज़ार में, उसके बाद से लगातार इसके अंदर हम लोग को मायूसी हाथ लगती हुई नजर आ रही है। अब कहीं ना कहीं चर्चाओं में है तो ये कंपनी भी फाइव जी लेकर आने वाली है, तो कहीं ना कहीं एक्शन तो इन कंपनियों के अंदर देखने को मिलेगा ही। बट इससे पहले हम लोग को जो प्राइवेट सेक्टर की कंपनी है उनके अंदर हलचल देखने को मिलेगी, क्योंकि वे सबसे पहले हम लोग को अच्छी खासी सर्विस प्रोवाइड कराती हुई नजर आएंगी। दोस्तों आप जानते हैं कि जिस तरीके से Vodafone Idea के q4 के नंबर डिक्लेयर हुए थे, तो कहीं ना कहीं हलचल हमें पूरे ही Vodafone Idea के अंदर देखने को मिल रही है। काफ़ी सारे निवेशक लगभग आठ दस रुपये के आसपास भी माल उठाना चाहते हैं, तो क्या उन लोगों को खरीदारी करनी चाहिए, क्या ऊपर के लेवल देखने को मिल सकते हैं? देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ख़रीदारी करने का डिसीजन आपका होता है, बट एनालिसिस आपको सही तरीके से कर लेनी चाहिए कि फ़िलहाल की डेट में मूड और माहौल किस तरीके का दिखाया दे रहा है, तब क्या खरीदारी कर लें, क्या हम लोग को कोई ऐसी आंधी तो नहीं दिखाई दे रही बाजार के अंदर, क्या और भी गिरावट इसके अंदर देखने को मिल सकती है। दोस्तों आप जानते हैं कि जिस तरीके से पहले भी काफ़ी सारी कंपनियों के नतीजे आपको अच्छे खासे दिखाई दिए थे, तो जिन कंपनियों के अच्छे खासे नतीजे हम लोग को दिखाई देते हैं और अगर स्टॉक्स के अंदर हम लोग को गिरावट देखने को मिलती है तो वापस से क्या है कि उनके अंदर हम लोग को ऊपर के लेवल देखने को मिलते हैं। बट इस बार क्या है कि अगर मैं Vodafone Idea की बात करता हूँ तो इसके अंदर पहले भी हम लोग को जो नतीजे प्राप्त हुए थे उसके अंदर भी मायूसी हाथ लगती हुई नजर आई थी, इस बार भी मायूसी हाथ लगती हुई नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म के अंदर एक बड़े एक्शन की उम्मीद करके चल सकते हैं। हाँ, ये बात जरूर है कि डीप लेवल आपको नीचे के देखने को मिल सकते हैं और ये भी हो सकता है कि डीप लेवल आपको ऊपर के देखने को भी मिल सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों दोनों ही स्थिति हम लोग के सामने निकल के आ रही है। देखिए, किसी भी स्टॉक्स के अंदर सही तरीके से प्रेडिक्शंस करना कई बार मुश्किल पड़ जाता है। कहीं ना कहीं कंपनियों के फंडामेंटल्स के आधार पर ही हम लोग आकलन निकाल सकते हैं कि स्टॉक्स के अंदर हम लोग को ऊपर की तरफ मूवमेंट देखने को मिल सकता है या फिर गिरावट देखने को मिल सकती है। फिलहाल की डेट में जिस तरीके से कंपनी को लॉस होता हुआ नजर आ रहा है, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि फाइनेंशियल ईयर 2020 और 21 के लिए लॉस जो हम लोग को यहाँ पे दिखाई दे रहा है चवालीस हज़ार दो सौ इकतीस करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है और अगेंस्ट तिहत्तर हज़ार आठ सौ अठहत्तर करोड़ के आसपास हम लोग को प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर्स में देखने को मिला था। तो यहाँ पे एक इंप्रूवमेंट हमें कंपनी के अंदर ये देखने को मिला है कि लॉस तब भी था और लॉस अब भी है, तो लॉस के अंदर हम लोग को यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। तो ये बात तो जरूर है कि कंपनी कहीं ना कहीं हम लोग को मजबूत होती हुई नजर आ रही है। दोस्तों अगर आप नए हैं, Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर Demat Account ओपन करा सकते हैं। बेहतरीन कंपनी किस लिए दिखाई दे रही है, क्योंकि लॉन्ग टर्म डिलीवरी बिल्कुल फ्री है, होल्डिंग पे किसी भी तरीके का ब्रोकरेज चार्ज कंपनी नहीं वसूलती है। दोस्तों आप जानते हैं कि आईपीओ का सीजन चल रहा है, काफ़ी सारी कंपनियां आईपीओ लेकर आ रही हैं, तो शुरुआती दौर में अच्छा खासा रुझान आईपीओ के अंदर हम लोग को देखने को मिलता है, तो जिसकी वजह से अच्छे खासे रिटर्न हमारे बनते हुए नजर आते हैं। एक रेशियो मैं आपको बताना चाहूँगा कि 100 में से लगभग 95% कंपनियाँ इस तरीके की दिखाई देती हैं जिनमें शुरुआती दौर में हम लोग को अच्छा खासा रुझान देखने को अमूमन मिल ही जाता है। तो अगर आप इस फ़ायदे को उठाना चाहते हैं शुरुआती दौर का, तो आपको मल्टीपल Demat Account ओपन करा के रखना चाहिए और अलग-अलग डीमैट अकाउंट से अगर आप अप्लाई करते हैं तो कहीं ना कहीं किसी न किसी डीमैट अकाउंट से आपका हिट हो ही जाता है। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे Demat Account ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.